नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय चौहान और आप मेरे साथ देख रहे हैं SPN9news। SPN9news में बात करेंगे उत्तर प्रदेश की और उत्तर प्रदेश की राजनीति की। samajwadiparty इन दिनों सबसे बड़ा विपक्षी दल बनकर विधानसभा में बैठी हुई है और samajwadiparty के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने विधानसभा चुनावों में लड़ाई लड़ने से पहले कई तमाम छोटे-छोटे दलों के साथ गठबंधन करने का फैसला लिया था, लेकिन वो फैसला उनका काफी हद तक सही भी रहा क्योंकि उन्हें जिस तरह से सीटें मिली वो तो यही माना जा रहा था कि उनकी कहीं ना कहीं रणनीति कामयाब होती नजर आई, लेकिन वो इतने बड़े मार्जिन से चुनाव नहीं जीत पाए कि सरकार बना सकें। लेकिन अब जब प्रगतिशील samajwadiparty और samajwadiparty में टूट देखने को मिल रही है, लगातार उन दोनों के बीच में तकरार देखने को मिल रही है, चाचा और भतीजे की जोड़ी अब टूट की कगार पर पहुंच चुकी है, तो सवाल खड़े होने लगे हैं। सवाल खड़े होने लगे हैं अखिलेश यादव पर भी और शिवपाल यादव पर भी। जिस तरह से कुछ दिन वो पहले विधायक दल के मीटिंग में शिवपाल यादव को नहीं बुलाया गया था, उससे शिवपाल यादव खासा नाराज नजर आए थे और उससे पहले भी शिवपाल यादव की तरफ से भी कई कड़ी प्रतिक्रियाएं अखिलेश यादव के नेतृत्व और रणनीति पर दी गई थी। उन्होंने कहा था कि अखिलेश यादव और उनकी रणनीति और नेतृत्व में कमी की वजह से ही पार्टी को चुनाव हार का सामना करना पड़ा है और जिसके बाद लगातार ये देखा जा रहा था कि चाचा भतीजे में दोबारा दूरियां बढ़ने लगी हैं। हालांकि चुनावों से पहले ही दोनों साथ आ गए थे बीजेपी को हराने के लिए, लेकिन अब चुनावों के बाद जिस तरह हार का सामना करना पड़ा, इन दोनों के बीच में दूरियां बढ़ रही हैं और इसका अच्छा खासा असर भी देश की राजनीति में और प्रदेश की राजनीति में देखने को मिल रहा है। वहीं गठबंधन के साथ जिन दलों में samajwadiparty ने अब चुनाव लड़ने का फैसला लिया था, उन दलों के साथ मीटिंग बुलाई गई और मीटिंग में कहीं ना कहीं शिवपाल सिंह यादव के पहुंचने पर अलग-अलग कयास लगाए जा रहे हैं। हालांकि शिवपाल यादव लगा-, नाराज चल रहे हैं और उनके पहुंचने पर अभी भी ये सस्पेंस बना हुआ है। ऐसा माना जा रहा है कि शिवपाल यादव अखिलेश यादव से नाराज हैं और वो इस मीटिंग का हिस्सा नहीं बनने वाले हैं। तो देखना होगा कि अब जिस तरह से चुनावों के बाद और एमएलसी चुनावों से पहले जो उत्तर प्रदेश की राजनीति गरमाई हुई है, ये क्या नया मोड़ लेती है। आप ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।